देखिए देवराज ब्रहामन चोरी करने के बाद भागवान शंकर के धाम गया है उसका एक कारण था कि देवराज ब्रहामन की माता एक लूटा जल शिव को समर्पित करते हैं कितना जल जम के बुलिये जल एक लोटा जल और आप सब को कहूंगा शिव मंदिर में प्रती दिन एक लोटा पानी एक लोटा जल अवश्च चलाना एक लोटा पानी मघवन शंकर को अवश्च क्या होता है तीन दोश समखत होते हैं एक लोटा पानी शिव जी को चड़ाने से तीन दोश पहला पित्र दोश दूसरा वास्तु दोश और तीसरा कालसरफ दोश जो हम घर में से जल ले पर जाता हैं तो हमारे घर का पानी जब जाता है तो घर का जो वास्तु के अंदर होता है वो रसोई घर होता है रसोई घर में से जल ले जाकर चिव जी को चड़ाते हैं तो उससे वास्तुदोष समाकता होता है दूसरे नंबर पर है पित्रदोष घर का जो मटका होता है परिंडा होता है हंडा होता है वो पित्रों का इस्थान होता है उस पित्रों के इस्थान पर जो जल भरा होता है उस समय से अगर बाग भगवान शिव को चड़ाया जाये तो पित्रों का देवता आर्यमा बगवान शंकर के कहने पर चल जा। इसलिए वह भाग जब शिव को प्राप्त होता है तो आर्यमा संतुष थो कर पित्रों को भी फल प्रदान करते है। तीसरे नंबर कर, कालसर्प दोष्ट भगवान शंकर को एक लोटा पानी अगर चड़ा रहे हो, भगवान शिव पर एक लोटा पात्र जल का अगर चड़ा रहे हो, तो आपका कालसर्प दोष्ट होता कैसे? शंकर भगवाने से पद्रिका में काल्सटोश हो जाऊता जैसे मां गरव में संतान fantastic एक लुटा पानी पर जैसे चंखर जिघन राया थाली में को निला लिए गणे drafting लिजी देवी जी शंकर जी सारे देवतांट को एक ही थाली में रखकर इसनान करा कर वो शंकर का चड़ा हुआ जल जब चड़ाया जाता है तुल्सी जी में ले जाकर लोग डाल देते हैं उससे जो बच्चा जनम लेता है उस बच्चे की पत्रिका में काल से दोस्त आ जाता है इसलिए जियो महापुराण की नठा कहती है कि सारे रेवताओं को भले एक इस थाली में पात्र में पर देवदिदे महादेव को एक छोटे से पात्र में अलग से स्नान करा लिना चाहिए अलग सुछ और उस पात्र का जल शिव जी को समर्पित करा हुगा जल तुलसी जी में नहीं डालना तुमारे घर में जो पोधा हो जो पोधा हो आप उसको उसमें समर्पित करें जैसे कि बेल पत्री चड़ाने के बाद जल चड़ाना या जल चड़ा कर दिल पत्र चड़ाना एक पत्र है बड़ा सुन्दर है छोटा सभाव प्रिश्ण अच्छा है आप सब के हित्ता है यह यह अ시ता यह आएल में जैपु जरना जिये अगरवार माल माले जैपुर राजस्थान से उन्होंने प्रिश्णी किया है गुरदेव दूद्व कच्चा दूद्व केवल श्विलिंग पे चड़ाना चाहि determinesि या पूरे श्युव परिवारस का प्रिश्न स्छान एख तो आप उसको समझें दूद केवल शिविलिंग पे चड़ाना चाहिए या जो शिविलिंग के आसपास में सभी परिवार विराजमान होता है उस पे भी चड़ाना चाहिए अगर लिंग पुराण आप उठा कर देखेंगे तो लिंग पुराण में एक बड़ा सुंदर संबाद आता है जिसमें पीले कलर के शिविलिंग का बना रहा है सफेद लाल पीला और काल यह यह शिविलिंग आपको पिले बना रहा है ब्रहमन सफेद मटी का शिविलिंग बनाता है वैश्य शुद्र काली मटी का शिविलिंग बनाता है चत्रिय लाल मटी का शिविलिंग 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 शिविलिंग का बंदन आता है कि पीला जो शिविलिंग का भाव कितना सुन्दर वताया गया है उसमें वियक्त्यान बंदन में आप अगर पड़ेंगे देखें लंग पुराण के अंतरगत तो उसमें आता है कि दूध जब आप देव अधिदिव महादेव के शिवलिंग पर समरपित करते हो क्यों ही इसकम पुरान की लिंग पूराण कता कृति यह नर्वदा पुराण इसकन्द पुराण प्दोंपुरा Actually, ऐगनी पुरान सारी पुराने बर्णन करती है वर目前 पुरानगरम बllseta पुरानगज जितनी पुराने या जपम करती है कि जम शिवलिंत हो सबहर दूढ से तो केवल संकर भगान के शिवलिंग पर दूढ देने से संपून डूद परिवार परफदेशचे जाता है अलग से कही जड़ाने के जरुवत नहीं है कि ब्रभारेश हें जरुद दैने की ते नहीं कु अन्ससर नहीं कि अधिटहल जी जी जरुदिन कि जो हम बढ़न शिव को समर्पित कर रहा हैं वो केवल शिव के लिइन रेता केवल भगावान संकर के लिए नहीं है तपिस्वte般 nomet Kota imperp Twitter आखेए हैं कि अलग से देने की जरूबत नहीं हो कि महाराज़ा एक लोटा पानी आप पेलपत्री आप शिवलिंग पर पेले चड़ा रहे हैं उसके बाद जल चड़ा रहे हैं दूसरा जल चड़ाने के बाद पेल पत्र चड़ा रहे हैं ये दो अलग-अलग क्रम हैं शंकर भगवान की पूज़न के आप समझ लीजिए पर संग कभी नहीं आया आ जाया है तो उसको समझे पहले बेल पत्र उसके बाद में जल जो चड़ाया जाता है ये रोग-बुक्ति के लचड़ाए रहे हैं काई किल चड़ाते हैं पना रोग के निवारा रहे हैं रोग-बुक्ति के जैसे कोरोना महामारी के अंतरगर अपन सब ने इस्मरण किया है ओनलाइन श्यू महापुराण में कि एक बंडन किया था कि अगर ज्यादा स्वास्त गरबड हो रहा है तो एक लोटा दूद था और एक लोटा पानी बेलपत्र रग कर फिर चड़ाने का उस समय पर बंडन किया थ इसी तरह आप श्यूमंदर में जाकर दर्शन करेंगे तो दो चीज़ीं अपने को दर्शन करने करने के मिलेगी एक भगत आता है शंकरजी के मंदर में लोग भाव से पोस्ते हैं तो पहले वो क्या करते हैं पहले बेलपत्री चड़ा देते हैं और उसके बाद अगर शंकर बगवान पे जल चड़ा रहे हो तो यह रोग मुक्ति के लिए होता है जैसे बड़े रोग किसी को हो जाए रोग किसी को गेर ले तो वह बेल पत्री चड़ाने के बाद फिर जल चड़ाएगा तो उसको रोग ठम जाएगा और फिर वह रोग आगे नहीं पागे आगे नहीं का परोगों को थामने के लिए बेल पात्री पहले पिर जल जल। को और जब कुछ पुछ कारे के लिए से अच्छे कारे के लिए आप मन की प्रसनता के लिए आनंधता के लिए आप शिव अराधना कर रहे हों आप शंकर की अरादना कर रहे हो तो आप जल चड़ा कर फिर बिलपत्री चड़ा उसका लाब आनंद में आपने जल चड़ाया उसके बाद बिलपत्र चड़ा बस एक बात का स्मर्ण आपको होना चाहिए श्युमाह पुराण का कि जब भी आप भगान शंकर को बेलपत्र चड़ाते हैं बेलपत्र समर्पित करते हैं बेलपत्र समर्पित करते हैं प्रयास करा करें कि ये बेलपत्र को जब भी आप समर्पित करें प्रयास करें कि बीच की जो पत्ती होती है बेलपत्र की मद्ध की जो पत्ती होती है उसको अंगुष्ट से पकड़ा जाए उसके बाद में आप फिर बेल पत्री को शिव पर समर्पित करें प्रयास करें बेलपत्र जो भगवान शंकर को समर्पित करते हैं उसका मध्य जो भाग होता है जो पीन देवताओं का मध्य जो भाग होता है उसको पकड़कर बेलपत्री को शिव को समर्पित करना जाए पूर्व की कथाओं में ये भी बढ़न किया है कि बेल पत्री की डंडी का मुख का होना चाहिए पूर्व की कथाओं में ये भी बताया गया है कि बेल पत्री की दोनों तीनों डंडीयों के बीच में तीनों पत्तियों के बीच में जो खाली जगा होती है डंडी होती है उसका क्या मात्र है यह पूर्व की कथा में पहले बता चुक पर आज जो करम चल रहा है कथा का उसमें अपन जो समझ रहे हैं वह यह होना चाहिए कि आप किस कामना से जल चड़ा रहे हैं आपके जल चड़ाने का क्रम क्या अगर आप रोग मुखनी के लिए तो पहले बेल पत्र च कि क्सक्रारगरत जैसे रहम लोग है बेक उंक में भगवान विस्णु एस है पर संसार शागर में मरत्य लोग अगर कोई स्ब्सक्राग segurança है भगवान दया करना में तेरे परोसे हूँ भूलनात दया करना में तेरे परोसे हूँ ना घर के बरोसे हूँ ना परिवार के बरोसे हूँ ना घर के भरोसे हूँ, ना परिवार के भरोसे हूँ, भूले नात दया करना, मैं तेरे भरोसे हूँ भूले नात दया करना, मैं तेरे भरोसे हूँ, जिसको एक भरोसा होता है, शंकर का, भगवान का एक भरोसा होता है, दिगता नहीं है, ना इनके भरोसे हूँ, ना उनके भरोसे हूँ, ना इनके भरोसे हूँ, ना उनके भरोसे हूँ, भूले नात दया करना, मैं तेरे भरोसे हूँ, हूँ, ना इनके भरोसे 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 ह